आदरणीय भाइयों एवं बहनों, sha na sha की कहानियों में आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक सौ एकवां संस्करण सुनाने जा रहा हूँ। कहानी में पिता के आशीर्वाद पर पूर्ण प्रकाश डाला गया है। आगे पंजाब के बठिंडा शहर के इंटीरियर गांव में एक सरदार करतार सिंह गिल अपने पुत्र जोगिंदर सिंह गिल के साथ रहते थे। पत्नी काफ़ी वर्ष पहले लंबी बीमारी में गुजर गई थी। सरदार जी रोजाना पुत्र के साथ बठिंडा बाई ट्रेन जाया करते थे। हालांकि गांव में ट्रेन की स्टॉपेज नहीं था, लेकिन ड्राइवर दयावश ट्रेन की गति गांव आते ही धीमी कर देता था, जिससे गांव से पंद्रह बीस व्यक्ति चढ़ जाते थे। गांव लौटते वक्त भी ड्राइवर का यही सहयोग रहता था। गांव में ट्रेन का स्टॉपेज न होने के कारण रेलवे पास उससे अगले स्टेशन का बनवाना पड़ता था। वह सरदार जी ने बनवा रखा था। दोनों पिता पुत्र नियमित बठिंडा जाते थे। गुरुद्वारे में माथा टेकने के बाद फल मंडी जाकर रात को बनाई गई लिस्ट के मुताबिक खरीदारी करके दुकान खोलते थे। दुकान के समीप ही एक जूस कॉर्नर भी खोला हुआ था। दुकानदारी बहुत ईमानदारी एवं फिक्स दाम की दुकान के नाम से मशहूर थी। मुनाफा मात्र दस परसेंट फिक्स कर रखा था। जूस कॉर्नर में भी बहुत श्रेष्ठ क्वालिटी मेंटेन की हुई थी, जूस की गुणवत्ता एवं दाम में भी। इसलिए आसपास पूरे बाजार में सरदार जी बड़े मशहूर थे। एक बार सरदार जी ने रेलवे स्टेशन की इंक्वायरी विंडो पर जाकर पूछा कि पौने आठ वाली लोकल ट्रेन कितने बजे जाएगी। रेलवे इंक्वायरी वाले बाबू ने प्रत्युत्तर में बतलाया सात पैंतालीस, जिसे सुनकर सरदार जी बड़बड़ाते चले कि ट्रेन भी कभी समय पर नहीं आती है, हमेशा लेट रहती है। क्या माजरा है, क्या होगा भारत का भविष्य। इतने सीधे व्यक्तित्व वाले थे। काफ़ी दिन बाद अचानक सरदार जी बीमार पड़ गए। उन्हें आभास होने लगा कि मेरा अब अंतिम समय आ गया है। अतः पुत्र को पास बुलाकर बोले, उसके सिर पर हाथ रखकर कि बेटा, लगता है मेरा अंतिम समय बहुत नज़दीक है। मैं तुम्हारे लिए धन दौलत मकान दुकान कुछ भी जुटा नहीं पाया, केवल मेरी ईमानदारी ही कमाई है। इसलिए यदि एक निष्ठ मैंने ईमानदारी से जिम्मेदारी निभाई हो तो भगवान तुम्हें भविष्य में सुख शांति के जीवन प्रदान करे। तुम अगर मिट्टी में भी हाथ डालो तो वह सोना बन जाए। यह मेरा दिल से तुम्हें अंतिम आशीर्वाद है। कहकर कुछ क्षण बाद उन्होंने प्राण त्याग दिए। पुत्र ने अंतिम संस्कार के उपरांत उनके बतलाए गए उसूलों पर नियमानुसार पुनः दुकान जाना प्रारंभ कर दिया। कुछ दिनों में ही उसके व्यवसाय में उन्नति होने लगी। कुछ वर्षों बाद वह बठिंडा में फलों का बड़ा आड़तिया बन गया। इसने पंजाब में कई शाखाएँ खोल ली। सब कहने लगे कि पिताजी के आशीर्वाद का फल है। धन अर्जन अधिक होने लगा। अतः व्यवसाय की अन्य शाखाओं में भाग आजमाने लगा, जहाँ पिता की आशीर्वाद खूब फलने लगा और वह कुछ ही वर्षों में अरबपति की गिनती में आने लगा। अब भटिंडा में उसने बहुत सुविधाजनक चार मंजिल कोठी भी बनवा ली, जिसकी छत पर स्विमिंग पूल तथा वहाँ तक पहुँचने के लिए लिफ्ट सुविधा भी लगवा ली। बार बार लोगों के मुँह से पिता का आशीर्वाद फल रहा है सुनकर बेटे को धीरे धीरे यह लगने लगा कि मैं तो सोचता हूँ यह मेरे भाग्योदय से सब मिल रहा है। एक दिन इस भ्रम को दूर करने के लिए उसने अपने एक आत्मीय मित्र से कहा कि आप मुझे वह व्यापार वह व्यापार बतलाओ जिसमें मुझे निश्चित रूप से हानि ही हो। तब मित्र ने सोचा कि अधिक धन आ जाने से यह भ्रमित हो गया है। अतः इसको मित्र ने बतलाया कि मेरे रिसर्च के मुताबिक ईस्ट अफ्रीका में तंजानिया देश है, वहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय मसाला व्यापार केंद्र भी है। क्योंकि उस देश में मसाले लोग, मसाले, लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची, दालचीनी बहुतायत खेती होती है, जो पूरे विश्व में सप्लाई करती हैं। वहाँ तुम जहाज़ भरकर उक्त मसाले बेचने के उद्देश्य से ले जाओ। यानी उल्टे बात बरेली कहावत कहावत चरितार्थ करो। मित्र की सलाह मान सरदार जोगिंदर सिंह गिल पानी के जहाज़ में लौंग, काली मिर्च, छोटी इलायची एवं दालचीनी भरकर व्यापार की नीयत से यह अजमाने चला गया कि देखते हैं यहाँ पर पिताजी का आशीर्वाद कैसे काम करता है। जहाज़ से उतरकर वो जंजीबार जा रहा था कि एक व्यक्ति साधारण से वस्त्र पहनकर लगभग पचास आदमियों जिनके हाथ में चलनियाँ थीं, उसी की तरफ़ आ रही थी। किनारे खड़े होकर उसने वहाँ के एक व्यक्ति से इंग्लिश में माध्यम से पूछा यह महान व्यक्ति कौन है? तो वहाँ के निवासी व्यक्ति ने बतलाया कि यही तंजानिया के सुल्तान हैं। इतना सुनकर सरदार जी ने किनारे खड़े होकर झुकते हुए सलाम किया। सुल्तान के पास आने पर वहाँ के निवासी ने परिचय कराया कि हजूर, ये हिंदुस्तान से आए हैं, व्यापारी हैं। सुल्तान झुकाने को रुके एवं व्यापारी की सलाम कबूल कर बोले, क्या व्यापार करने हमारे देश में आए हैं? जवाब में सरदार जी ने कहा, हजूर, मसाले लाया हूँ। प्रत्युत्तर में सुल्तान ने कहा कि किसी ने आपको यहाँ मसाले बेचने की सलाह देकर कोई दुश्मनी निकाली है। तंजानिया तो स्वयं में मसालों की खेती करता है। यहाँ पर आपके एक रुपये में मुट्ठी भर लौंग मिलती हैं। सरदार जी ने सुल्तान से पूछा कि आप सैनिकों के हाथ में बंदूक की बजाय यह चलने किस लिए है? प्रश्न सुनकर सुल्तान ने कहा, आपने बिल्कुल सही प्रश्न किया है। कारण यह है कि मेरा ताबीज कल इसी एरिया में गुम हो गया है, जिसे ढूँढने के लिए यह तरकीब निकाली है। ताबीज किसी फ़कीर द्वारा दिया गया तोहफा है, जिसके होते होते मेरे साम्राज्य में बहुत खुशहाली वैभवशाली राज्य बन गया है। लेकिन तुम यहाँ मसाले लेकर किसकी राय पर आई थी? सरदार जी बालू को बार बार हाथ में उड़ाते हुए सुल्तान से कहा कि मैं अपने पिता के आशीर्वाद को आजमाने यहाँ मसाले लेकर आया हूँ। सुल्तान के यह पूछने पर कि तुम्हारा क्या मतलब है? पिता के आशीर्वाद आजमाने का? कि अचानक सरदार जी के हाथ में तावीज आ गया, जिसे देखकर सुल्तान बहुत पसंद हुआ तथा बोला कि तुम्हारे पिता के आशीर्वाद में तो बहुत दम है, मेरा खोया हुआ तावीज दिलवा दिया। मांगो क्या मांगते हो? मैं इस वक्त तुम पर बहुत प्रसन्न हूँ। सरदार जी ने बोला, मैं तो हजूर केवल खुदा से आपकी दीर्घ आयु सौ वर्ष तक जीने की दुआ ही माँगता हूँ। आप पूर्ण स्वस्थ होकर प्रजा का सौ वर्ष तक जीवित रह ऐश्वर्य के साथ जीवन यापन करें। सरदार जी के उदार एवं मीठे वचन सुनकर सुल्तान तो और भी अधिक प्रसन्न हुआ तथा कहा कि मैंने तुम्हारा सारा माल खरीदा, आपको बदले में मुँह मांगा धन देने की मंजूरी देता हूँ। सरदार जी पिता के आशीर्वाद को महसूस कर सजल नेत्रों से पिता के प्रति कृतज्ञ हुए तथा मान लिया कि सब पिताजी का करिश्मा ही है, मेरे भाग का कोई खेल नहीं है। बंधुओं, मेरी कहानी कैसी लगी? कृपया कमेंट दें और फॉलो भी करें। धन्यवाद।